So hello welcome back to 3phasors, myself Sitiya, second year professional veterinary student. तो आज हम इस वीडियो में neet 2023 के बारे में बात करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कल एग्ज़ाम जो है neet 2023 हो चुका है। सो एग्ज़ाम देने के बाद काफ़ी सारे बच्चों के आ, चेहरे पर मुस्कुराहट आई होगी और काफ़ी सारे जो चेहरे हैं वो मायूस हो गए होंगे, बिकॉज़ काफ़ी सारे बच्चे हैं जिनके पेपर बहुत अच्छा गया है। काफ़ी सारे बच्चे हैं जिनको थोड़ी सी फिज़िक्स टफ लगी, किसी को केमिस्ट्री टफ लगी, किसी को बायोलॉजी टफ लगी, तो उनका पेपर थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है। लेकिन कोई बात नहीं, आज हम इस वीडियो में उसी के बारे में बात करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इस वीडियो में आपको बता दूँ कि जो भी नीट के question paper है विद सॉल्यूशन, वो मैंने अपने telegram channel पर डाल दिया है। उस telegram चैनल का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरे telegram चैनल को। सो, वहाँ पर मैंने neet 2023 के question paper with answer key और neet 2023 के question paper with solution दोनों ही पैटर्न में अपलोड कर रखे हैं। आप जाकर के चेकआउट कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी जो question paper है उसको मैच कर सकते हैं वहाँ आंसर की से, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में आगे चलते हैं। आप, क्योंकि आप लोगों ने एग्ज़ाम दे ही दिया है neet 2023 का, तो काफ़ी सारे बच्चे एक्चुअली क्या है, एग्ज़ाम देने के बाद दो इस तरीके के स्टूडेंट्स निकल करके आते हैं। एक वो आ, जो कि सेलेक्ट होने वाले हैं, एक्चुअली तीन निकल करके आते हैं। एक वो कैटेगरी जिसमें बच्चे सेलेक्ट होने वाले हैं, उनको पता है कि हमारा एग्ज़ाम अच्छा गया है और अब हम सेलेक्ट हो जाएंगे neet 2023 एग्ज़ाम को हमने क्लियर कर लिया है, अब हम उनको mbbs अच्छा एडमिशन मिल जाएगा किसी अच्छे mbbs कॉलेज में। दूसरे बच्चे होते हैं जिनको पता होता है कि हमारा एग्ज़ाम थोड़ा सा अच्छा नहीं गया है जितना बेटर जाना चाहिए था और हम, हम बॉर्डर पे हैं कि mbbs मिल भी सकता है और नहीं भी, अभी कुछ कंफर्म नहीं है। वहीं पे तीसरे बच्चे होते हैं जिनको पता है कि एग्ज़ाम इतना अच्छा नहीं गया है और इतने मार्क्स हमारे नहीं आ रहे हैं कि हमें एक बेटर mbbs कॉलेज मिले या फिर कोई भी mbbs कॉलेज मिल जाए, हमें कोई भी मेडिकल कॉलेज मिल जाए, तो वो तीसरे टाइप के बच्चे होते हैं। अब जो पहले टाइप के बच्चे हैं उनको तो क्लियर है कि हमें mbbs कॉलेज मिलने वाला है, अब हम mbbs आगे जा कर के करने वाले हैं, मेडिकल कॉलेज हमें मिल ही जाएगा। लेकिन जो दूसरे टाइप के बच्चे हैं जो कि होते हैं बॉर्डर वाले, जिनको पता होता है कि यार मिल भी सकता है नहीं भी, और अगर मिल भी जाए तो कोई इतना बेहतर कॉलेज नहीं मिल पाएगा जो हमें चाहिए था। जिनको बच्चों को पहले से रहता है कि हमें के जी एम में मिले, हम के जी एम में पढ़ना चाहते हैं, हम एम्स में पढ़ना चाहते हैं या मौलाना आज़ाद में पढ़ना चाहते हैं। सो जो बच्चे चाहते हैं कि हम एक बेटर मेडिकल कॉलेज में पढ़ें और उनको नहीं मिल पाता, या फिर ऐसे बच्चे इनको बहुत ज़्यादा पास में होते हैं और एक या दो मार्क्स से या पाँच मार्क्स से और रह जाते हैं मेडिकल से, तो ऐसे बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं अपने करियर को लेके, आगे ड्रॉप लें या ना लें, या फिर आगे हमें कोई और कोर्स परस्यू करना चाहिए या फिर फिर से एक ड्रॉप लेकर के और दोबारा तैयारी करनी चाहिए। बिकॉज उनके जो मार्क्स होते हैं वो एक या दो मार्क्स या फिर चार से पाँच मार्क्स से पीछे रहते हैं एक mbbs मेडिकल कॉलेज मिलने से। सो, उन बच्चों को मैं कहना चाहूँगा कि वो ड्रॉप ले सकते हैं बिकॉज वो बहुत ज़्यादा करीब हैं अपने स्कोर के या नीट को क्रैक करने के।
आ, उसके अंदर दो चीज़ें होती है देखो आ, आपका फैमिली बैकग्राउंड कि वो आपको एक ऑप्शन देता है कि नहीं फर्दर तैयारी करने के लिए, फर्दर प्रिपरेशन करने के लिए, बिकॉज हर किसी की फाइनेंशियल कंडीशन उस तरीके की नहीं होती है कि वो फिर से एक ड्रॉप ले सके और फिर से एक साल अपना दे सके प्रिपरेशन के लिए। बिकॉज काफ़ी सारे लोग होते हैं प्रिपरेशन के लिए जो पैसा लगता है वो भी खर्च होता है, फाइनेंशियल कंडीशन देखनी पड़ती है, घर वालों को प्रेशर होता है कि बहुत टाइम हो गया अभी तक सिलेक्शन नहीं हुआ, काफ़ी टाइम हो गया तैयारी करते करते। तो वो हाँ, मैं उन बच्चों को जो उनके लिए बेटर है, अगर वो बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड हैं कि उनको mbbs ही चाहिए, तो मैं कहूँगा कि उनको एक और ड्रॉप ले लेना चाहिए। फ़िलहाल ये वीडियो मैं सेकंड ऑप्शन वाले बच्चों के लिए रखा है, आ, जो चाहते हैं कि हम एक सेकंड ऑप्शन चूज़ करें। अब हमें फर्दर ड्रॉप्स नहीं लेने हैं, अब हमें एक नया करियर चूज़ कर लेना चाहिए, बिकॉज बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है या हमारे बहुत सारे ड्रॉप्स हो, हो चुके हैं। तो इतने ज़्यादा ड्रॉप हो चुके हैं कि अब फर्दर ड्रॉप अब नहीं लेना चाहते या बहुत ज़्यादा हम पक चुके हैं तैयारी करते करते। तो उन बच्चों के लिए ये वीडियो है खास करके लिए कि कौन कौन से ऑप्शंस mbbs के अलावा मेडिकल फील्ड्स के अंदर हैं। तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आ, बहुत सारे अच्छे ऑप्शन हैं लिटरली जिनको आप परस्यू कर सकते हैं एज अ करियर। तो इस वीडियो में हम आगे उसी के बारे में बात करने वाले हैं। सो, कुछ ऑप्शंस तो ऐसे हैं जो आपको पता ही होगा, आ, नीट के प्रिपरेशन के टाइम पे आप सुनते होंगे लोगों से, आ, जैसे कि B A M S, B H M S, B U M S, B S M S, veterinary science. और उसके बाद जब बहुत ही ज़्यादा कंडीशन ख़राब हो जाती है तो बच्चे एग्रीकल्चर में चले जाते हैं, तो वो भी एक career option है बायो लेने के बाद में। लेकिन मैं चाहूँगा कि अगर आपने अपना जो आ, गोल था वो mbbs सेट किया था या फिर आपका जो गोल था वो मेडिकल फील्ड में घुसना था, तो मैं चाहूँगा कि आप इसी फील्ड में रहें और अगर mbbs नहीं मिला तो इसी फील्ड के अंतर्गत आप अपना करियर को चूज़ करें। या तो आप वेटनरी साइंस कर सकते हैं, या बी ए एम एस कर सकते हैं, या बी एच एम एस कर सकते हैं। और भी आ, बहुत सारे कोर्सेज़ हैं। आगे फर्दर इस वीडियो में आपको मैं आ, अपनी पीसी स्क्रीन पर लेकर चलूँगा और दिखाऊंगा काफ़ी सारे कोर्सेज़ हैं जिनको आप कर सकते हैं। बी एस सी नर्सिंग हो गई एक one of the best career option, आप उसको भी कर सकते हैं। और फार्मास्यूटिकल्स, ये सब फार्मा, ये सब आप इनको कर सकते हैं। पैरा थेरेपी वगैरह हो गई, ठीक है। सो, बहुत सारे पैरामेडिकल कोर्सेज हैं, उनको भी आप परस्यू कर सकते हैं। वो फर्दर हम इस वीडियो में बात करेंगे। फिलहाल सबसे इंपॉर्टेंट mbbs के बाद में आप आ, अगर आपके मार्क्स 500, 550 के बीच में या 550 से 600 के बीच में और आपको mbbs नहीं मिल रहा है, तो आप क्या चूज़ कर सकते हैं। तो mbbs के बाद में कुछ बच्चे बी डी एस को अपनी प्रेफरेंस देते हैं और चूज़ करते हैं बी डी एस को एज अ करियर, तो वो भी एक अच्छा ऑप्शन है। बट यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब थोड़ी सी लो है, काफ़ी सालों से वैकेंसीज नहीं आ रही हैं, तो बी डी एस एक ऑप्शन है जिसको आप परस्यू कर सकते हैं, जिसकी कट ऑफ 580 अराउंड 570 अराउंड रहती है।
सेकंड ऑप्शन रहता है बी एम एस। लोग बी एम एस को भी प्रेफर करते हैं आफ्टर mbbs. तो बी एम एस के एक लिमिट है कि अगर आप बी एम एस एक पर्टिकुलर कॉलेज से करते हैं तो आप अच्छे डॉक्टर बन सकते हैं या आप अच्छा कमा सकते हैं आगे जा कर के, एक अच्छा क्लिनिक डाल सकते हैं आप। कुछ कॉलेजेस हैं जैसे कि जयपुर का कॉलेज हो गया और आपके लखनऊ का कॉलेज हो गया या फिर बी एच यू होगा जहाँ से आप बी एम एस करेंगे। ये तीन चार कॉलेजेस बहुत बेटर हैं, जैसे कि एन आई ए जयपुर हो गया, बहुत ही ज़्यादा बेटर कॉलेज है। आप यहाँ से बी एम एस करिए, नो डाउट बहुत ही आप अच्छे डॉक्टर बन जाओगे, बहुत ही अच्छा आपका करियर बन जाएगा। लेकिन अगर आप किसी नॉर्मल कॉलेज से करते हो तो मैं नहीं मानता कि इतना अच्छा फर्दर आप करियर में अच्छा कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप पढ़ाई करेंगे तो करने, बिल्कुल कर सकते हैं, वो डिपेंड करता है कि आप कितने मेहनत से वहाँ पढ़ाई कर रहे हैं, कितना अच्छा सीख रहे हैं वहाँ पर, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप बी एम एस करने के बाद कुछ नहीं करोगे, बिल्कुल कर सकते हो, लेकिन आपको उसमें मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ा सा सब्र रखना पड़ेगा, because B M S करने के बाद में एक क्लिनिक सेटल करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो बी एम एस भी एक बेकार ऑप्शन नहीं है और उनके लिए तो बिल्कुल बेकार ऑप्शन नहीं है। इनके पास बैकग्राउंड में इनके फादर या फिर आ, जो भी रिलेटिव्स हैं उनका पहले से सेटअप है, तो उनको तो बिल्कुल करनी चाहिए, उनको उनके पास पहले से एक सेटअप है क्लिनिक का, तो वो उसको आगे परस्यू कर सकते हैं। फिर तीसरा आपके पास आता है वेटनरी साइंस। ये भी एक बहुत बढ़िया ऑप्शन है। Personally second year professional veterinary student हूँ, तो आ, मेरे इस चैनल पे आप वेटनरी रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस देख सकते हैं। मेरे व्लॉग चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अनुज टीवी नाम से, तो वहाँ पर आपको मेरे जो कॉलेज लाइफ है वहाँ पर सब आपको देखने को मिल जाएगा किस तरीके की वेटनरी लाइफ रहती है। तो इसको भी आप एज अ करियर चूज़ कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। आ, मैं मानता हूँ कि mbbs के बाद सबसे बेटर ऑप्शन है वेटनरी साइंस करने का, लेकिन एक शर्त है कि आपको कहीं ना कहीं इसमें इंटरेस्ट जगाना पड़ेगा, या फिर आप ऐसे व्यक्ति हैं जिनको एनिमल से प्यार है, एनिमल से लव है, या उनसे उन ब्यूटीफुल क्रिएचर्स को आप पसंद करते हैं, उनके बारे में सीखना पसंद करते हैं, तो बिल्कुल आप इस ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं, क्योंकि एक बेटर ऑप्शन है, आपको एक बेटर स्कोप ला करके, वाइड स्कोप ला करके देता है वेटनरी साइंस। एक्चुअली ये दो डिग्रियां होती हैं, bachelor of veterinary science and animal husbandry. एक डिग्री के अंदर आप दो चीज़ें पढ़ते हैं, जैसे animal husbandry and the veterinary science. So बहुत ही बढ़िया ये एक, एक career option है अगर आप इसको चूज़ करते हैं तो। आ, मैं पर्सनली बी डी एस से इसको ऊपर रखता हूँ और डिपेंड करता है कि आप आ, कैसा सोचते हैं, आपको क्या पसंद है, तो उसके हिसाब से आप करियर चूज़ कर सकते हैं। और फर्दर जो करियर्स हैं वो मैं आपको पीसी स्क्रीन पर लेके चलता हूं और वहां आपको दिखाता हूं कि कौन-कौन से और ऑप्शंस हैं जिनको आप परस्यू कर सकते हैं।
तो अब हम लोग
अपनी पीसी की स्क्रीन पर आ चुके हैं और अदर करियर ऑप्शंस देखते हैं कि क्या-क्या हो सकते हैं मेडिकल फील्ड के अंदर अदर देन mbbs, जहां पर अपना करियर बना सकते हैं। So career options other than MBBS in medical field. So जैसे कि आप देख सकते हैं, ये आप हो और यहाँ पर आप सोच रहे हो कि डेंटल साइंस करी जाए, वेटरनरी साइंस करी जाए या फार्मेसी की जाए या फिजियोथेरेपी की जाए। फिजियोथेरेपी भी इस समय एक बेटर ऑप्शन है आ, जो कि लोग कर रहे हैं, काफ़ी लोग कर रहे हैं। फिजियोथेरेपी का एक अच्छा स्कोप है। बाकी आगे चलते हैं हम आ, अपने ऑप्शंस देखते हैं। सो, सबसे पहले alternative medicine other than MBBS क्या क्या हो सकती हैं। बी एम एस जैसे कि बता चुका हूँ, B H M S, B U M S, B N Y S, ये कम लोगों ने सुना होगा, that is bachelor of naturopathy and yoga sciences. ये भी एक कोर्स है जिसको आप कर सकते हैं। फिर फार्मास्यूटिकल्स, जैसे कि बी फार्मा सुना होगा सबने, बी फार्मा ठीक ठाक है। B pharma in pharmaceutical in chemistry, pharmaceutics, ये इसमें career option है फार्मास्यूटिकल्स के अंदर। वहीं पे बायोटेक्नोलॉजी भी एक वाइड career option आपको देता है, आ, जैसे कि जेनेटिक इंजीनियरिंग आप कर सकते हैं, एनवायरनमेंट टेक्नोलॉजी कर सकते हैं, बायो इन्फॉर्मेटिक्स कर सकते हैं। ये सब आपने पढ़ा होगा इन द जेनेटिक इंजीनियरिंग, या जो एन सी ई आर टी के अंदर आपके ट्वेल्थ में चैप्टर है जेनेटिक्स वाला, वहाँ पर आपने बायो इन्फॉर्मेटिक्स के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ा होगा और जेनेटिक इंजीनियरिंग भी पढ़ा होगा। तो उसी के आ, की स्टडी आप करते हैं इस आ, कोर्स में, that is genetic engineering and bioinformatics. आगे बात करें तो वेटनरी एंड एनिमल साइंस, इसकी बात कर चुका हूँ मैं। फॉरेंसिक साइंसेज, ये भी एक बढ़िया career option है। Hospital and health care management, ये भी एक बेटर career option है, इसको आप परस्यू कर सकते हैं। वहीं पर पैरामेडिकल साइंसेज की बात करें तो ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम कोर्स आपको प्रोवाइड करता है ये फील्ड पैरामेडिकल साइंसेज, जहाँ पर आप बीएससी नर्सिंग कर सकते हैं, बैचलर ऑफ रेडिएशन टेक्नोलॉजी कर सकते हैं, फिजियोथेरेपी जो कि आजकल बहुत चलन में है फिजियोथेरेपी, फिर nursing, dialysis therapy, occupational therapy, medical medical lab technology, optometry, x-ray technology, anaesthesia technology, ये भी career option है जिसको आप चूज़ कर सकते हैं। ये सभी तो थे career options जो आप चूज़ कर सकते हैं। बाकी जो अदर अल्टरनेटिव मेडिसिन बताया, ये सब आप नीट एग्ज़ाम के नीट एग्ज़ाम क्वालिफाई करोगे तभी मिलेगा और उसमें अच्छे मार्क्स मिलने पर ही आपको ये कोर्स मिल सकता है। बाकी फार्मास्यूटिकल्स वगैरह इनके लिए आपको अदर एग्जाम्स देने पड़ेंगे, बायोटेक्नोलॉजी हो गया, वेटनरी एनिमल साइंस ये भी नीट के थ्रू ही मिलता है, ये भी नीट के थ्रू ही मिलता है। लेकिन इसके लिए अलग अलग स्टेट अपना अलग अलग एग्ज़ाम कराती है फॉर द 85% सीट्स, ठीक है। इसके थ्रू जो है 15% सीट्स जो है रिजर्व रहती हैं नीट के लिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, आगे अगली वीडियो में मिलते हैं और इनके जो स्कोप्स हैं अलग अलग कोर्सेज़ के वो हम अलग से बात करेंगे दूसरी वीडियो में। तब तक के लिए इतना ही, धन्यवाद। सब्सक्राइब करना मत भूलना चैनल को।